तेथी फरी स्वागत छे अने, आजे फरी आपने आ आयगन मुल्यों अने आयगन वेक्टर्स पर आपनी चर्चा चालू राखिशूं। आ लेक्टर नंबर 50 छे अने आपने मुख्यत्वे विकारणी करण पर ध्यान केंद्रित करिशूं। अने, मेट्रीसी स्वगेरेनी शक्ती मेडववा माटे सिस्टम ओफ लिनियार इक्वेशन्स ओकेलवा माटेनी। तेनी डिप्लिकेशनों पर पर ध्यान केंद्रित करिशूं। तेथी हवे आपने अहीं जे मेट्रिक्स नी चर्चा करिशूं। तेनूं, डायगनोलाइजेशन शूंग छे। तेथी स्क्वेर मेट्रिक्स ए डायगनोलाइजेबल योग्य कहवाए छे। जो त्यां invertible matrix P, अस्तित्व मां होए, जें के आ P inverse अपी, A diagonal matrix छे, अथवा बिजा शब्दों मां कहिए, तो काराण के आ ख्याल आपने पहला थी ज़, matrices नी similarity रजु करी छे, तेथी बिजा शब्दों मां कहिए, तो जो कोई diagonal matrix जेवूं similar जहोए, काराण के जो point अहीं होए, तो diagonalizable कहवा मां आवे छे, जो आपने आ एन, inverse लखी शकिए, तो P एक diagonal matrix छे, तो आपने कहिए छिए, के R diagonalizable छे, तेथी आएन नो अर्थ अहीं diagonal, matrix जिवो छे P inverse AP अने आपी invertible matrix छे, जे आपने शोधवानूं छे, जे थी आपी inverse AP बने, diagonal matrix, तेथी AB ने N matrix ने cross करवा दो, अने ते एक सरस परिणाम छे, के A हम्मेशा diagonalizable छे, एटले के आपने आवापी शोधी शकिए छे, जेन के आपी inverse AP ए diagonal matrix छे, तेथी परिणाम अहीं छे, ए जो ए पासे N linearly independent आयगन वेक्टर होई, तो ते diagonalizable छे, जे थी आ सरस परिणाम छे, अहीं गानी साथे कोई लेवादेवा नथी, आयगन मुल्यो वास्तव मां आपने आयगन वेक्टर्स जोवाना छे, तेथी जो आपने N linearly independent आयगन वेक्टर्स मलेतो, एन ए डायगनोलाइज करी शकाई छे, अने जो आपने मेलवी शकता न थी, आ, N linearly independent आयगन वेक्टर्स, पछी ए डायगनोलाइजेबल न थी ते थी, आ लेक्चरनून, मुख्य परिणाम, फरिथी आपने अहीं अउक्चारिक प्रुफ मांथी पसार थाईशों नही परन्तु आपने आ केवी रिते कार्य करी रहियों छे, ते घणा उदाहरणोंनी मदद थी जोईशू, अने आ, परिणामनो बिजो अनुगामी आपने अहीं मेलवी शकीए छीए, जो N ए अहीं N क्रोस N मेट्रिक्स आए छे, अने तेनी N डिस्टिंक्ट आयगन वेल्यू छ तो ते पन डायगनोलाइजेबल छे, अने पची कारण स्पाष्ट छे, कारण के जो आपनी पासे N डिस्टिंक्ट आयगन वेल्यू छे, तो आपन ने N, लिनेरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्टर पन मडशे जेनू परिणाम आपने अगावना लेक्चर मां, जो इ लेल्यू ने अनुरुप आपनी पासे, लिनेरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्टर छे, तेथी आखरे अहीं आ बिजू परिणाम फरिथी आ जेवूंज छे, पाचलू एक के ए डायगनोलाइजेबल छे, अने मात्र जो तेमा गेन लिनेरली लिनेरली वेक्टर, तेथी अहीं फक्त एक नोंद छे के आ मेट्रिक्स पी जे डायगनोलाइज करे छे, तेने ए अने जेनी कोलमो नो मोडेल मेट्रिक्स कहवामा आवे छे, मारो अर्थ छे के आ पोईंट केवी रिते शोधवूं, मेट्रिक्स पी तेथी अहीं आ मोडेल मेट्रिक्स पी, पासे कोलम नथी जे आ विवीद आयगंस ना अनुरूप छे तेथी जो आपणी पासे एन लिनेरली इंडिपेंडन्ट आयगंस नथी तो आपणे फक्त आपी मेट्रिक्स मान जमुकिशून अने आ मेट्रिक्स छे अने आ मेट्रिक्स छे अने जारे आपने आपी इन्वर्स अएपी ने तपासिये छिये त्यारे ते डायगोनल मेट्रिक्स सिवाई बिजुंकनी नहीं होए अने आ डायगोनल मेट्रिक्स नी एंट्रियों हशे मात्र आयगन मुल्यो, आने अनुरूप, आयगन वेक्टर्स आपने अनुक्रम मां मुख्या छे, आपी मेट्रिक्स ना कोलम तरीके तो, चालो हवे आ उदाहरन ने, पांच चार अने एक बे, साथे ध्यान मां लईए, तेथी अहिंग आपने आयगन मुल्यो आने आयगन वेक्टर्स नी गणतरी माटे आपनों वदू टाइम पसार करिशू नहिंग काराण के आपने पहलानान लेक्चरमान पहले थी जजोयू चे, तेथी आपने आ उदाहरन माटे आयगन मुल्यों ने कंप्योट करी शकीए छिए अने पची, ते एक अने छावे छे कारण के आ विचार सरण छे, के आ पांच माइनस लेंबडा अने पची आपनी पासे चार अने एक बे माइनस लेंबडा छे तेथी, आ निड़नायक ने हल करवा माटे आपने अहीं आ प्रोडक्त करी शकीए छिए अने पची आपनी पासे अहीं माइनस बे अने माइनस पांच, एटले माइनस साथ लेंबडा अने माइनस चार, ए जिरो बराबर जिरो छे, तेथी आ लेंबडा स्क्वेर, माइनस साथ लेंबडा छे, अने प अंबडा माइनस एक जीरो बराबर छे तेथी अहीं आपणने आ आयगन मुल्य एक अनेच तरीके मड़े छे तेथी आ आयगन मुल्यों हवे दरेकने अनुरूप होवाने कारणे आपणे आयगन वेक्टर शोध्वूं पडशे अने अहीं आपणी पासे खरेखरा अलग आयगन मुल्य छे तेथी आपणने बे लिनेरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्टर्स मडशे अने पची आपणे आ मेट्रिक्स ने डायगनोलाइज करी शकीए छीए तेथी अहीं एकने अनुरूप आयगन वेक्टर्स माइनस वन तरीके आवशे जेथी ते आ एकने अनुरूप छे अने छने अनुरूप हशे तो आपणे अहीं चार एक मेडवीशू अने हवे, एक वार आपणी पासे आयगन वेक्टर्स छे आपणे आ मोडेल मेट्रिक्स बनावी शकीये छीए जेने आपणे पी कहीये छीए तेथी आपणे आ वेक्टर्स आपी नी कोलम तरीके बनावीये छीए तेथी अहीं माईनस एक ते पहलों कोलम छे औने पची आ चार एक ते बीजी कोलम छे तेथी आपणों मोडल मेट्रिक्स हवे तैयार चे अने आपणे चकासी शकीये छीए के आपी इनवर्स आएपी केवी देखाये छे तेथी अहीं आपने आ P-inverse पन मेडववूं पडशे ते ए इंवर्स छे तेथी 2 by 2 matrix ते सरण छे तेथी आपने अहीं आ निर्णायक द्वारा डिटर्मिननट करवूं पडशे अने पछी आपने चिहन बदलवानी जरूर छे अने निर्धारित फरिथी माइनस चिहन साथे थशे तेथी अन्ते आपने आ matrix P-inverse तरीके मड़ शे जे आपने आ बेनो गुणाकार करीने पन चकासी शकीए छे अने आपने आइडेंटिटी मेट्रिक्स मड़ी रहियों छे तेथी अहीं P-inverse अने जो आपने आ P-inverse अएपी ने कंप्यूट करिये तो ते डायगोनल मान एक छे अने ते एक डायगोनल मेट्रिक्स आवे छे अने आ अहीं बराबर पोईंट छे तेथी आपने आपना मोडेल मेट्रिक्स माना वेक्टर-1 तरीके राख्या छे पहलों कोलम अने ते आयगन मूलिया एकने अनुरूप हतुं अने तेथी जो आहीं आ प्रत्थम आयगन वेल्यू आवी रही छे अने बिजा किस सामां अमे आ बिजी कोलम राखी छे जया छने अनुरूप हती अने तेथी बिजूंग, डायगो नल्मान तत्वा अहीं चछे तेथी आ ओर्डर जो आपने बदलीए दाखला तरीके अहीं नो जो आपने तेने पी जेवा चार मां बदलीए एक अने माइनस एक जो आपने बदलीए तो आपने जो आपने आ मोडेल मेट्रिक्स लईए तो आपीलो पछी अहीं पी इन्वर्स अए पी जारे आपने कंप्यूट करिये त्यारे आच जीरो अने जीरो एक हशे कारण के अहीं आच अने अनुरूप हतूं अने पछी आ अहीं आ नंबर वन ने अनुरूप छे तेथी ते मुझब ते क्रम बदला शे तेथी आपने अहीं आयगन वेक्टर्स अनुरूप क्रम माटे जे क्रम मुकिशुन ते डायगोनल एंट्रियो मान आयगन मुल्यो तरीके अनुसर्वा मान आवशे तेथी ते अहीं अगत्यनों बिजो मुद्धो छे जेनों एपन उल्लेख करवो जरूरी छेके दाखला तरीके आ यूनिक आयगन वेक्टर नथी तेथी आपने कोईपन संख्या वड़े आ माइनस एक साथे गुणाकार करी शकीए छीए जे फरीथी आयगन वेक्टर पन हशे अहीं पन आ चारनों आपने गुणाकार करी शकीए छीए कोईपन स्केलर द्वारा ते पन आयगन वेक्टर हशे कारां के आयगन वेक्टर से यूनिक न थी अने आम करवाथी पन कोई समस्या न थी, आपणे अहीं कोई पन वेक्टर ने-1 अने 1 राखी शकिये छेे उँदाहरां तरीके –2 अने 2 पन अहीं पहला गोलममां मुखी शकिये छे चे अने बीजी कोलम मां आपने दाखला तरीके मुकी शकिये चिये आपने अहीं बे वडे multiply करी शुंग 8 अने बे जेती आपने बीजी कोलम मां 8 अने बे मुकी शकिये तेथी वांदो नथी के आपी इन्वर्स नुन ध्यान राखवा मां आवशे अने छता पन आ प्रोडक्त आपशे आपनने समान डायगोनल मेट्रिक्स एक जीरो जीरो छे तेथी अहीं तेनी सामगरी छे के शूंग आपने अहीं आ आयगन वेक्टर्स ने अमुक स्केलर वडे गुणाकार करिये छीए ते आपी साथे कोई वांदो न थी समान डायगोनल मेट्रिक्स जेनी एंट्रियो एक अने छह शे ते जवस्तु फरिथी महत्वनी छे तेनो ओर्डर अहीं आपने आ आयगन वेक्टरों मुकिये छीए ते थी जे ओर्डमान आपने अहीं आ आयगन वेक्टर ना कोलम तरीके मुकिये छीए ते ज़ ओर्डमान आ आयगन वेल्यू देखाशे तो अहीं आ 3, 2, 3 मेट्रिक्स नुम बिजो मुदाहरन छ माइनस बे बे अने पची आपणी पासे माइनस बे तरन अने माइनस बे एक बे माइनस एक तरन छे तो आ मेट्रिक्स माटे पन जो आपणे तपासवूं होई के ते डायगोनल करी शकाई छे के नहीं अने शोंग हशे डायगोनल मेट्रिक्स मोडेल मेट्रिक्स शोंग हशे तेथी तेना माटे आपणे आयगन वेल्यूनी गणतरी करवानी जरूर छे तेथी आ मेट्रिक्स माटे आयगन मुल्यो बे बे अने 8 आवशे तेथी हवे फरिथी दरेक आयगन मुल्य माटे आपने आ मोडेल मेट्रिक्स पी बनावा माटे आयगन वेक्तर ने कंप्योट करवानी जरूर छे अने आ आयगन मुल्यों ने अनुरूप आ बे बे पुनरावर्तित एक तेथी अहींगा बे नी बिजगनित मल्टिप्लिसिटी बे छे अने हवे आपने आने अनुरूप आयगन वेक्तर नी गणतरी करिए छिए तेथी अहीं आबे माईनस बे अने माईनस बे छे जेथी ते त्यां मेट्रिक्स महशे जेने आपने सिस्टम of linear equations तरीके उकेल्वा मांगिये छिए तेथी आम करवाथी आपने अहीं खरेखर्त्रन लिनियरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्तर मेडवी रह्या छिए एटले के बेनो आभाव मितिक गुणाकार बे छे अने आ चोकस किस सामंग जियोमेट्रिक गुणाकार पन बे थशे तेथी आ बेने अनुरूप छे आपन बेने अनुरूप छे अने अहीं आपनी पासे आ आठने अनुरूप छे तेथी आपनी पासे त्राण लिनियरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्तर छे अने ते एक कारण छे के हवे आपने आ मेट्रिक्स ने वास्तव मां डायगनोलाईज करी शकिये छिए कारण के आपनने त्रण मेट्रिसिस नी जरूर छे याद राखो के अहीं मोडेल पी याद राखवानू छे अहीं मोडल मेट्रिक्स पी एज ओर्ड मां हशे कारण के मेट्रिक्स पी भरवा माटे आपणने आ त्रण कोलम नी जरूर छे तेथी जो आपणी पासे त्रण लिनेरली इंडिपेंडन्ट वेक्तर होई तो आपणे आपी बनावी शक्ता न थी बीजा शब्दो मां कहिए तो ती किस्सा मां मेट्रिक्स ए डायगनोलाइजेबल करी शकाए तेवूं कारण के आपणने त्रण लिनेरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्तर मडी रहया छे अने मोडेल मेट्रिक्स पी अहीं आपणे आ एक बे जीरो ओचा जीरो बे पहलां बे कोलम अने आठ ने अनुरूप मुकिशू आपणी पासे आ बे माइनस एक त्री जा कोलम तरीके छे तेथी आ बे पहलां कोलम ने अनुरूप छे तेपन बे ने अनुरूप छे अने आ ए त्री जा कोलम ने अनुरूप छे तेथी आपनो ओर्डर बराबर आ ज़ रहे शे अने आ डायगोनल एंट्रियो बन शे मेट्रिक्स पी इन्वार्स अएपी तेथी जो आपने हवे पी इन्वार्स अएपी ने कम्प्यूट करिये तेथी आपने आ पी इन्वार्स्न मेडववानी जरूर छे अने पची आ प्रोडक्ट आपने बनाववानू छे अने पची आपने आ बेबे अने ए बराबर ओर्डर मडशे जे आपने अहीं आ आयगन वेक्टर्स मुख्या छे तेथी आमने आ डायगोनल एंट्रियो अहीं बेबे आठ बिलकुल समान मड़ी रही छे जे थी करिने अहीं डायगोनल मेट्रिक्स जे मेट्रिक्स ए जेवूंज छे अने पची थी आपने आ मेट्रिक्स विशे घणी सारी प्रोपर्टीज जोईशून कारण के तेओ आ सीमिलर मेट्रिक्स ना घणा सामान्य प्रोपर्टीज अने केटलिक एप्लिकेशनों खुब ज महत्वपूर्ण एप्लिकेशनों शेर करे छे जारे आपने मेट्रिक्स ने डायगोनल करी शकिये छिए आपने तेनों उप्योग घणी एप्लिकेशन्स मांग करी शकिये छिए जेथी ते आ लेक्चर नो चर्चानो विश्वय पन हशे तो अहीं चेल्लूं उदाहरन आपने बिजूंग लैशों जा आपने जो ये छिए के आ निचेनों ट्राइग्योलर मेट्रिक्स छे जे मां डायगोनल मांग 2-2-3 एंट्रियो छे अने पची आपनी पासे आ चार छे जे बंद डायगोनल बाकी छे बधूं 0 छे तेथी आ किस सामां जो आपने ट्राइग्योलर मेट्रिसिस माटे आपने जानिये छिए ते आयगन वेल्यू ने कंप्यूट करिये तो आ 2-2-3 छे तेथी आयगन वेल्यू 2-2 अने 3 हशे अने आपने 2 ने अनुरूप अने आ 3 ने अनुरूप आयगन वेक्तर ने फरीथी कंप्यूट करवू पडशे आ किस सामां शूम थाई छे के अहीं बेनो आ बिजगनित गुणाकार बे छे अने एवूं बने छे के आ बेनी जियोमेट्रिक गुणाकार एक छे अने ते एक पोईंट छे ज्यांग वास्तवमां आपने सिस्टम ने डायगोनालाईज करी शकता न थी कारण के जियोमेट्रिक मल्टिप्लिसिटी आ आयगन वेल्यू बे माटे बिजगनित मल्टिप्लिसिटी बराबर न थी तो आपनने आयगन वेक्तर नी ओछी संख्या मर्षे अने आपने आ मोडेल मेट्रिक्स पी बनावी शकता न थी तेथी अहीं आबे आयगन वेल्यू ने अनुरुप पुनरावर्तित आयगन वेल्यू आपनने मात्र एक आयगन वेक्तर मणी रहियों छे अने कारण स्पस्ट छे कारण के जो आपने आ इकवेशन घडिये तो माइनस लेंबडा आई x 0 बराबर छे तो अहीं शोम थशे आपनने आ 000 मडे चे अने पछी आपनी पासे अहीं चार चे आ फरिथी 000 अने 001 आ अहीं आयगन वेक्तर माटे समिकरण नी आ सिस्टम नी परिस्थिती चे अने जमनी बाजू जिरो चे तेथी आ system of equation माटे शोंग अवलोकन थाई आपने अहींग अवलोकन करिये छिए के आपनी पासे अहीं 2 pivot element चे 4 अने आ 1 पन आ pivot elements चे अने free variable आपनी पासे मात्राई चे जे अहीं x2 चे तेथी x2 free variable चे एटले के आपने आ x2 पसंद करी शकीये छिए जे आपने गमे छे तेथी चालो आ आलफा लइये अने पची आ equation मान्थी सिधा जा आपने अवलोकन करिये के आ बिजा equation मान्थी x1 0 चे अने आ 3 जा equation मान्थी आपने अवलोकन करिये छिए के x3 0 बराबर चे तेथी आप उन्रावर्तित आयगन वेल्यूने अनुरूपा किस सामां आयगन वेक्टर X1, X2, X3, 0, 1, 0 अने आ 0, 1, 0 नो कोईपन गुणांक आवे छे तेथी ते अहींग छे आपने फक्त आलफा वन लिदो छे तेथी आ अहीं एक आयगन वेक्टर छे अने पची त्राण ने अनुरूपण आपने आयगन वेक्टर ने कम्प्यूट करी शकीए छीए अने ते स्वाभाविक रिते जते एक जा आवशे तेथी आपनी पासे बे ओचा एक अने इक छे तेथी आ बे वेक्टर साथे आपनने जरूर छे आ मोडेल मेट्रिक्स पी नी स्थिती भर्वा माटे त्राण वेक्टर तेथी आपने आ किस्सामां करी शकता नथी काराण के आपनने बे लिनेरली इंडिपेंडन्ट आयगन वेक्टर मडी रहया छे अने तेथी आ मेट्रिक्स अए डायगनोलाइजेबल करी शकातों नथी तेथी आपने अहीं जोयों छे के दरेक मेट्रिक्स ने आपने डायगनोलाइज करी शकता नथी त्यारे आपने फक्त तेज मेट्रिक्स ने डायगनोलाइज करी शकीए छिये जारे आ आयगन वेक्टर नो समोह संपुर्ण अर्थ होई तो जो ते n by n मेट्रिक्स होई पची जो आपने n linearly independent आयगन वेक्टर मडे तो आपने मेट्रिक्स ने डायगोना लाइज करी शकीए नहीं हवे डायगनोलाइजेशन नी एप्लिकेशनों पर आवी रहया छिए आपने पहेलूं एप्लिकेशन ने ध्यानमां लईशोंग के आपने एक वखत मेट्रिसिस नी पावर नी सररता थी गणतरी करी शकीए छिए आपने मेट्रिक्स ने डायगनोलाइज करी शकीए छिए तेथी शामाटे अहीं आयगन मुल्य आयगन वेक्टर साथे शोंग जोडान छे जे आपने हवे जोईशूं तो आ पी इन्वर्स अपी जे आपने जोईउंग छे के ए डायगनोलाइज करी शकाई छे तो आपनी पासे आ संबंद पी इन्वर्स पी बराबर डी छे अथवा आपने तेने फरीथी लखी शकीए के ए बराबर छे तेथी आपने अहीं पहला मल्टिप्लाई बाई पी करी ए एटले तेपी डी थशे अने पछी जमनी बाजू आपने मल्टिप्लाई बाई पी करी शूं तेथी आपने अहीं आ संबंध मांथी बहार निकलीशु में बराबर PD अने P-Inverse छे तेथी आ रिलेशन होई तो जो आपने मल्टिप्लाई करवा मांगिये छिए अथवा आपने आने 1 पावर 2 अथवा स्क्वेर मेडवा मांगिये छिए तो आपने आ P-D-P-Inverse ने मल्टिप्लाई करवानी जरूर छे P-D-P-Inverse साथे अने पची आ प्रोडक्ट नी आ एसोसियेटिविटी प्रोपर्टी साथे आपने अहीं समझी शुम के आ P-Inverse P त्यां छे जेने आपने ओडख मेट्रिक्स तरीके मुकी शकी ये छिए अने पची आपने अहीं मेडविशुम P-D-P-Inverse अर्था P अने आ डायगोनल मेट्रिक्स नी पावर तेथी अहीं X स्क्वेर आ मेट्रिक्स नी पावर आ मेट्रिक्स नी आ बे पावर आवी रही छे आ पावर आ डायगोनल मेट्रिक्स नी पावर मान बराबर अनुवादित छे अहीं शोंग उपियोग छे के आ डायगोनल मेट्रिक्स नो आपने अहीं सरर्ता थी आ पावर मेडवी शकीए छिए कारण के आ पावर सीधी आ डायगोनल एंट्री मान जशे तेथी आपने खरेखरा मेट्रिक्स ने अहीं आ पावर माटे D मल्टिप्लाई करवानी जरुर नथी परंतु मात्र डायगोनल एंट्री ओनो वर्ग करवा माँ आवशे अने ते अहीं कारण छे तेथी A स्क्वेर हवे खूब ज़ सरण छे P D स्क्वेर P इंवर्स तेथी आपने फक्ता मल्टिप्लाई करवा पड़ छे स्वाभावी क्रीते जारे आपनी पासे अहीं उच्छ पावर होई त्यारे मात्र बे माटे ज़ नहीं कारण के कोई पन संजोगो मां हवे आपने आ मल्टिप्लिकेशन P D स्क्वेर अने आपन P इंवर्स साथे करवानों छे तेथी अहीं स्वाभावी क्रीते जा काम वदू छे जो आपने फक्ता पावर बे शोद्वा मांगता हो तो पन उदाहरन तरीके जो आपने पावर मेडववा मांगिये छिये तो 1000 पावर मेडववा माटे तो चोकस पने आखूब ज उप्योगी थशे कारण केडी पावर नी उच्छ पावर ने कंप्यूट करवी सरर बनशे तेथी आ एक स्क्वेर शा माटे आवी रहे हो छे आपने आ विचार कंटीन्यू राखी शकी ए उदाहरन तरीके त्रण पन समान स्ट्रक्चर थशे तेथी आ पी डी स्क्वेर पी इन्वर्स जे स्क्वेर माटे छे आपने आ गणतरियों मांथी जोई शकी ए छिये के एक पावर एन पन अहीं मात्र d पावर एन हशे अने आ पी d पावर एन पी इन्वर्स तेथी आ मेट्रिक्स टी मां ट्रांसलेट करवा पर आ पावर अहीं कंटीन्यू रहे शे तेथी सामान्य रितेपन आपने साबित करी शकीये कि आये पावर एन अपी डी पावर एन अने पी इन्वर्स सिवाई बीजुशुम जनी नथी तेथी जारे में पहला कहिंव तेम आपने उप्योग करी शकीये चिये जारे आपने आ मेट्रिक्स नी आ खुब उमची पावर ने अहिंग मोटी संख्या मां गणवा मागिये छिए त्यारे आ खूब ज़ उप्योगी छे कारण केडी पावर एन अहिंग कम्प्यूट खूब ज़ सरण छे कारण के जो आपने बे डायगोनल मेट्रिक्स लेए उदाहरन तरीके आ अहिंग अने आपने तेनी साथे गुणाकार करवा मांगिये छिए तेथी हवे शों थशे तेथी जो आपने आने मल्टिप्लाई करीशों तो एक स्क्वेर आवशे अने पचिया गुणांग जिरो थशे अहीं पन आज 0 थशे अने 20 स्क्वेर आवशे तो शूम थाई छे जारे आपने डायगोनल मेट्रिक्स नूम प्रोडक्ट करिये छीए त्यारे आपने फक्त सरड रिते करिशूंग आ पावर डायगोनल एंट्रियो मान जशे तेथी आपने आ करवानी जरूर न थी मेट्रिक्स मल्टिप्लिकेशन तरीके फक्त त्यारे ज़ जारे आपनी पासे पावर डायगोनल थी तेथी अहीं ते पोइंट छे तेथी आ संबंध धरावे छे के पावर डायगोनल थी तेथी ते कंप्योट करवा माटे खुब जा सरण छे अने पची अन्ते आपने आ प्रोडक्ट ने पी अने पी इन्वर्स साथे बनाववानी जरूर छे तेथी आ मेट्रिक्स मल्टिप्लिकेशन माटे अहीं मात्र गणतरी लोड छे परन्तुडी पावर डेन माटे अहीं फक्त ते लिनियार संबंधो छे तेथी आ डायगोनल एंट्रियो संचाली थशे अने बिजुंकनी नहीं तो चालो फक्त एक उदाहरान जोईये जे कहे छे के आ शोधो ए माटे 5 पावर बराबर 1,4 अने 8,2,0 तेथी परन्तु आम करवा माटे आपने आयगन वेल्यू अने आयगन वेक्तर ने पन कम्प्यूट करवू पडशे काराण के आपनने तेपी नी जरूर छे अने आपनने ते डायगोनल मेट्रिक्स नी पन जरूर छे तेथी आ किस्सामा आयगन मुल्य आपने,-1 अने 2 आवे छे, अने 5 आपने,-1 ने अनुरूप आयगन वेक्तर नी गणतरी करिये छिये ते 2,1 छे अने, 2 ने अनुरूप ते 4,1 तरीके आवे छे, तेथी आ होवा ने लिधे हवे आपने, आ पी ने मोडेल मेट्रिक्स पी बनावी शक्किये छीए, तेथी आपणे आ आयगन वेक्टर्स ने अहीं, कोलम तरीके मुखी रहया छीए, तेथी पहला कोलम मांग, आपणी पासे बे माइनस एक छे, अने बीजा कोलम मां आपणी पासे आ चार छे, तेथी हवे आ मोडेल मेट्रिक्स साथे, आपने आ पी इ तेथि आपने आने डायगोनल मेट्रिक्स नी पावर मेड़ोवी पढ़शे अने पछी, आपने आपी multiply by P inverse करवो पढ़शे, तो आने जोई रहया छीए एटले आपनी पासे आपी inverse चे अने पची AD, हतो, तो D0 हशे आपनी पासे आयगन मुल्यों-1 अने 1 CH, तेथि AD सरल बनी जशे, आपણे आ आयगन मुल्यों ने ए ओर्ड मां मुखवा पडशे जे रिते आपणे आ आयगन वेक्टर्स ने पी मां मुख्या छे, तेथी आ बे ओच्छा एक ने अनुरुप हतूं अने बिजुंग 2 ने अनुरुप भतुंग, तेथी आ ओर्डर अहीं अयगन मुल्य मां जाडववा मां अवशे जे थी, अहीं आ डी मेट्रिक्स छे, तेथी डी पावर 5 मात्र ओछा एक पावर 5 छे, अने आ बे पावर 5 जे, अहीं छे, तेथी आपने वास्तव मां खुब उ एंट्रियों नी एक पावर करवी पडशे, अने पचिती आपने कोई पन संजोगो मां फक्त, आपी मल्टिप्लाई बाई पी इन्वर्स करवू पडशे, तेथी, मेट्रिक्स एनी कोई पन पावर साथे आ संबंध शोध्वानू हवे सरड़ छे, तेथी, अहीं एक पावर रिते त्यारे थाई छे, जारे आपने खरेखर आ मेट्रिक्स ए, नां उच्छ पावर ने कंप्योट करवा मांगता हो ये, त्यारे आ मेट्रिक्स एना प्रोडक्ट नी सर्खामनी मां गणतरी नी रिते खूब जा कार्यक्षम छे, तेथी, अहीं गेक एवी एप्लिकेशन हती, जां आपने आ आयगन मुल्य आयगन वेक्टर्स अथवा खास करीने, मेट्रिक्स ना डायगनोलाइजेशन नो आ विचार वापरिये छिए, हवे, आगामी एप्लिकेशन पर आवी रहया छिए, जे लिनियर डिफरेंशियल सोल्योशन नी सिस्टम नो उकेल छे, जोके डिफरेंशियल सोल्योशन, आगामी केटलाक व्याख्यानो नो विश्य हशे, परन्तु अहीं फक्त आना विचार, अथवा आ डायगनोलाइजेशन नी एप्लिकेशन नो परिचे आपवा माटे, आपने खूब ज़ सरण उदाहरन पन आपिशूं, तेथी अहीं आपने लि यूगल छे, तेथी अहीं आपनी पासे, आ, डाबी बाजु छे उदाहरान तरीके आज डेरिवेटीव शब्द छे एटलेके आपनी पासे, आ डीएक्स, एक डी, टी, छे, अने धारो के आपनी पासे बे एक्वेशन छे, तेथी डी, एक्स, बे उपर, डी, टी, अने पच अबे अजानिया छे उदाहरण तरीके आ सिस्टम मां x1 अने x2 अने आ सिस्टम तरीके कारण के आ सिस्टम ना प्रथम equation dx1 over dt आ x1 अने x2 धरावे छे तेथी ए 1 1 x1 वत्ता a 1 2 x2 अने बिजूंग equation अहिंग dx2 उपर dt a 1 1 a 2 x1 अने वत्ता a 2 2 x2 छे तेथी आपणी पासे मुर्भुत रिते आ 2 equation छे आ 2 differential equations छे जे आपणी पासे सामान्य डेरिवेटीव छे तेथी आ सामान्य differential equations नी सिस्टम छे अने आ जोडी छे कारण के आ x1 अने x2 आ equation 1 मां तेमज equation मां हाजर छे 2 तेथी आ आ आवरी लेवा मां आवेला equation छे अने ते उकेलवा मांटे खुब सरण न थी परन्तु आ diagonalization न विचार साथे ते खुब ज़ सरण बनी जाए छे कारण के आपणे हवे अहिंग अवलोकन करिशूं तेथी आपणे जे धार्वूं छे ते आपणे धार्वूं पडशे के आ मेट्रिक्स आए diagonalizable करी शकाए तेवूं छे आ गुणांक मेट्रिक्स अहिंग डायगनोलाइज करी शकाए तेवूं छे तेथी एकवार आपणे जानिये छिये के dap inverse ap नी बराबर छे तेथी आडी तो अहिंग आ सिस्टम जे आ x नो derivative तर्म हतो ते ए बराबर छे हवे आ p dp inverse तेथी p dp inverse अने x द्वारा बदलवा मां आवे चे जमनी बाजू अने आपने शुम करिये छिये आपने हवे आ एकवेशन ने p inverse मां गुणाकार करिये छिये तेथी आपनी पासे p inverse आ derivative टर्मस नो वेक्तर छे पचि आपनी पासे dp inverse छे अने आ x टर्म हवे आ मात्र गुणां छे आ matriks अहिंग जे आपनी पासे model matriks छे तो आ मात्र अहिंग निंत्रियो पी ते constant छे तेथी आपने खरेखरा पी इन्वर्स फरी लखी शकीए अने अहीं डेरिवेटीव टर्मस आ वेक्तर मान आवी रहया चे तेथी आपने फक्त आपी इन्वर्स आ Jewish नूं, डेरिवेटिव लई शकिये कारण के आ कॉन्स्टंट टर्म्स छे तेथी डेरिवेटिव समाटे आ कोई वांदो नथी तेथी आपने, तेने सामई क्रिते पी इन्वर्स आ Jewish आ डेरिवेटिव राइट हेंड साइड पीडी, अने आपी इन्वर्स आ इक्स तरीके लिदो छे, अने हवे आपने शों करिये छिये, आपने अहीं फक्त एक नवुं वेरियेबल बदलिये छिये, आपने आपी इन्वर्स आइक्स माटे लईये छिये, तेथी आपी इन्वर्स आइक्स ने, सब अपनूं डिफरेंशियल सिस्टम अहीं जे आ हती, X.AXT नी बराबर छे, जे हवे रिड्यूस करी ने आ वाय डोट बराबर डी वाय टी छे, तो हवे आ सिस्टम थी आ सिस्टम ने, शूं फाय दो छे, हवे तमें नोंध्यों छे के RDA अहीं हवे डी मांग डायगोनल एंट्री छे, अने ते छे आय अगन मुलियो अहीं, आ डी मां स्थान धरावे छे, तेथी अहीं आपनी सिस्टम मां रिड्यूस्ड सिस्टम नो फाय दो ए छे के, अहीं आपनी पासे derivative टर्म छे अने अहीं आपनी पासे आ डायगोनल मेट्रिक्स छे अने पची आपनी पासे वाये छे अजनात हवे जो आपने फक्ता मल्टिप्लिकेशन ने जोईये तो आपने शुं मेडवी रहिया छिए आपने आ एन एक्वेशन मड़ी रहिया छे अने हवे ते खरेखर विलक्षन एक्वेशन छे कारण के एक वार आपने तेने डायगोनल एंट्रियों साथे मल्टिप्लाई करिये छिए आपने शुं मेडवी रहिया छिए लेंबडा एक वाय एक बीजी एंट्री अहिंग लेंबडा बे वाय बे अने लेंबडा एन वाय एन अने अहिंग पन आपने पासे वाय एक वाय बे वाय त्राण वाय एन ना आ डेरिवेटिवस छे तेथी आपने अही नाई equation मेडवियों छे जेनो अर्थ एन equation छे परंतु ते हवे अलग थाई गया छे काराण के दाखला तरीके पहलाँ equation मान मात्र वाय एक छे बीजा equation मान मात्र वाय बे छे त्रीजा equation मान फक्त वाय त्राण छे अने एक equation आ डी वाय नी उपर डी टी ए लेंबडा वाय प्रकार ना equation समान छे जे आपने केवी रीते हल करवूं ते जानिये छे कारण के आ तमाम equation आ प्रकार ना चे डी वाय नी उपर डी टी y t बराबर छे अने आपने अहिंग solution जानिये छिए आ y छे केटला constant exponential t तरीके तेथी आ equation y नूम solution c exponential sum equality छे अने अहिंग आपनी पासे आ बधा equation छे जे वदु जोडी equation न थी तेथी डायगनोलाइजेशन ना आ विचार द्वारा आपने equation नी जोडीवाडी सिस्टम मान्थी आ मेडवियों छे मात्र equation नी आ असंगठित सिस्टम जे हवे उकेलवा माटे सरड़ छे तेथी आपने आ दरेक equation ने अहिंग हल करिशूं उकेल y i t बराबर c i अने इपावर लेंबडा i t हशे तेथी आ c i constant आ integration पर छे तो आपने शों मेडवी शकीए आपनी पासे p inverse x t छे ते आपनों सब्स्किट्यूशन हतों जे आपने वाय माटे बनावियों छे अने हवे आपने वेक्तर वाय मलियों छे तेथी त्यांती आपने खरेखर आ x मेडवी शकीए छे फरीपाछा कारण के आपने शिस्टम माँ आपनों मुख्य वेरियबल x हतूं अथवा आपने तेने आ विस्त्रुत स्वरूप माँ लखी शकीए छीए तेथी आ x पासे आ n component हता x 1 x 2 x 3 x n अहीं आ पी वेक्तर पी छे वेक्तर पी अहीं जमनी बाजुए आयगन वेक्टर्स तरीके कोलम छे, तेथी अहीं डिये डायगोनल, मेट्रिक्स हतुं जेनी एंट्रियो ज्यान लेंबडा एक लेंबडा बे लेंबडा एन, अने अहीं आपने अनुरुप आयगन वेक्टर मरशे जेथी वी एक वी बे, अने आ वी त् तेमज आ प्रोडक्ट वायटी साथे करी शकिये छिए, तेथी अहीं आपनी पासे मुर्भुत रिते वायए एक वायबे, अने वायए एन्टी छे, जेनी किम्मत पण आपने जानिये छिए के ते इवनी पावर लेंबडा आईटी, तेथी आ मेट्रिक्स वेक्टर प्रोड अपने आ सीवन, इपावर लेंबडा वन टी अहीं सीटू इपावर लेंबडा टू टी सीएन इपावर लेंबडा एन टी सबस्टिटर्ट छे, तो अहीं आखरी टिप्पनी शुंग छे, के आपने आपेल मेट्रिक्स है, अने आयगन वेक्टर ना आयगन वेल्यूने बे आयगन वेक्टर लेंबडा एन ने अनुरूप तो आपने श्यों करवानूँ छे आपने आ मूर कोएफिशियंट मेट्रिक्स ने कम्प्यूट करवू पडशे जे सिस्टम ओफ इक्वेशन्स माटे आपवामां आवियूंग हतुंग आपने फक्त लेंबडा अने आयगन मूल्य आयगन वेक्टर्स ने कम्प्यूट करवानी जरूर छे अने पछी आपने सोल्यूशन शोधी शकीए छीए तेथी मात्रा आ दर्शाववा माटे आपने लिधेल छे अहीं सरण उदाहरन आपने अहीं सिस्टम फोर्म मान फरिथी लखी शकीए छीए तेथी dx1 dt dx2 dt आपने आ वेक्टर स्वरूपमांग आ कोएफिशियंट मेट्रिक्स 3,2,7 अने ओचा बे अने आ एक्स एक एक्स बे लखी शकीए छीए तो आपने शों करवूँँछे आपने अहीं आ मेट्रिक्स ना आयगन मुल्यो अने आयगन वेक्टर ने कम्प्यूट करवी पड़शे तेथी आ मेट्रिक्स ना आयगन मुल्यो आवी रहया छे ज्यारे आपने आ लाक्षनिक पोलिनोमियल लखीए छीए त्यारे आपनने आ माइनस 4 अने 5 आयगन मुल्यो तरीके मड़ी रहया छे अने तेने अनुरूप आयगन वेक्टर्स आपने अहिंग बे साथ अने एक मेडवी रहया छे तेथी एक ये 5 ने अनुलक्षे छे अने माइनस 4 आ बे अने माइनस 7 ने अनुलक्षे छे तेथी हबे आपने गोंस्टं्ट टर्म धरावता आयगन वेल्यू आयगन वेक्टर ना संदर्भ मां सिदो सोल्योशन लखी शकी चीए छे अने इक्स्पोनेंशियल, पावरा, लेंब डाटी, ने फरिती बिजा वेरियेबल बिजा वेक्टर, अने एक्स्पोनेंशियल, पांच्टी मुकवानी जरूर छे, तेथी आपने अहीं जोयों के आ डायगनोलाईजेशन नी मदद थी, आवी सिस्टम ने हल करवी खुब ज़ सरड हती, अने अहीं कंक्लूजन ए छे के मेट्रिक्स नूं आ डायगनोलाईजेशन, आपने शिख्या, अने खास करीने आपने आबे, एप्लिकेशन ने मेट्रिसिस नी पावर जोई छे, जे आपने आ विचार नी मदद थी सरड ता थी कंप्यूट करी शकिये छिए, अने लिनियर डिफरेंशियल इक्वेशन्स नी सिस्टम नो सोल्यूशन पन आ डायगनोलाईजेशन साथे, कंप्यूट करी शकिये छिए, तेथी आ ते संदर्बो छे, जेनो आपने उप्योग करियो छे, अने तमारा ध्यान माटे खुब-खुब आभार,